हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with Akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, prabhandan के प्रैक्टिस सेट का मैं दूसरा सेट आपके लिए लेके आई हूँ। इसके पहले मैं एक करवा चुकी थी। ये टोटल 2010 प्रश्नों का संग्रह है और आप पटवारी की तैयारी कर रहे हैं या व्यापम के ग्रुप टू, सब ग्रुप फोर की तैयारी कर रहे हैं, आने वाले जो भी एग्ज़ाम है जिसमें प्रबंधन आना रहता है उसकी तैयारी कर रहे हैं, तो इसके लिए बहुत महत्वपूर्ण श्रृंखला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारे पटवारी का एक क्रैश कोर्स चल रहा है, ये चौबीस ये चौबीस दिन उसमें हो चुके हैं, सौ दिन की ये श्रृंखला है। अगर इसके पहले के तेईस वीडियो नहीं देखी हो, कल मैंने बॉयज़ को समझाया था रूल्स और ट्रिक्स द्वारा। इसके पहले मैंने नरेशन भी करवाए हैं इंग्लिश में, प्रबंधन की भी बहुत सारी क्लासेस हो चुकी हैं। अगर नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका प्लेलिस्ट मिल जाएगा, जाकर चेक कर लीजिएगा, और नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पहला क्वेश्चन है, <clears throat> Bharat में लेखा मानक इस विषय में व्याख्या करते हैं। लेखा मानक मतलब होता है कोई भी अकाउंटेंसी का जो काम है वो उसमें जो उसके जो मेन होते हैं वो लेखा मानक वन के अंतर्गत आते हैं और वो किसके बारे में बात करते हैं। तो जाहिर सी बात है कि जब लेखा की बात हो रही है, अकाउंट की बात हो रही है, तो कोई अकाउंटिंग वाला ही इसको सॉल्व करेगा। तो इसमें ऑप्शन है नकदी प्रवाह विवरण, जो नकद का प्रवाह हो रहा है, नकद जो पैसा एक जगह से दूसरी जगह से जा रहा है, क्या इसकी व्याख्या करता है। लेखांकन नीतियों का प्रकटीकरण, जो लेखांकन नीतियाँ आती हैं वो किस प्रकार से बनती हैं, किस प्रकार हम उनको क्लोज करते हैं, किस प्रकार हम उनको उजागर करते हैं। मूल्यह्रास लेखा या सूची मूल्यांकन। तो इसमें क्या आ जाएगा, तो भारत में जो लेखा मानक फर्स्ट है वो लेखांकन नीतियों का प्रकटीकरण करता है। लेखा मतलब होता है अकाउंट, अगर उस इसको इंग्लिश में बोले तो अकाउंट, जैसे कि आपने कॉमर्स अगर बैकग्राउंड के होंगे तो आपने पढ़ा होगा लेखांकन। तो लेखा मानक क्या करता है, लेखांकन नीतियों का प्रकटीकरण करता है। तो इसका आंसर हो जाएगा दो। अगला क्वेश्चन है, <clears throat> आवेदन प्रपत्र पर विवरणों के लिए क्या शब्द दिया जाता है जिसमें सामान्य रूप से उम्मीदवार का नाम, जन्मतिथि, लिंग, वैवाहिक स्थिति, पता आदि शामिल होते हैं। तो देखिए, आपने अगर फेसबुक पर भी अपना डाला होगा प्रोफाइल बायोडाटा, तो वो आपका लिखा आता होगा your personal information, या आपकी व्यक्तिगत जानकारी। तो जब व्यक्तिगत जानकारी की बात आती है तभी जन्मतिथि, लिंग, वैवाहिक स्थिति आदि के बारे में पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है, लेखांकन का प्राथमिक कार्य। अकाउंटेंसी का जो प्राथमिक कार्य होता है वो क्या होता है? आर्थिक आंकड़ों पर कब्जा, ये बिल्कुल नहीं होता। आर्थिक आंकड़ों पर कब्जा क्यों करेगा लेकिन उसका तो काम ही काउंटिंग करना है, इतना आपका पैसा हुआ, इतना इतना हुआ है। या किसी भी ऑफिस में आपने देखा होगा अकाउंटेंट होता है, वो क्या काम करता है, तो वही इसका प्रकार होता है। मतलब वित्तीय लेन देन से संबंधित जो भी पैसा आया हो, जो भी पैसा गया हो, उससे संबंधित जो काम करता है वो लेखाकरण के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन है, आकस्मिक देयताएं।
में काले स्थान में दिखाई देती हैं। आकस्मिक देयताएं क्या होता है? आकस्मिक वो होता है जो अचानक से कोई हमें चीज़ देने देना आ गया, सडनली हम पे कोई बर्डन पड़ गया और हमको पैसे देना है, तो वो वो काय में दिखाई देती हैं। तो वो तुलन पत्र के लिए लेखा पर नोट्स, जो बैलेंस शीट, तुलन पत्र मतलब होता है बैलेंस शीट, तो बैलेंस शीट पर जो लिखा हुआ होता है, बैलेंस शीट पर जो अकाउंटेंट अकाउंट के लिए जो लिखा होता है वो आकस्मिक देयताएं उसमें दिखाई देती हैं। मतलब वो काय में दिखाई देती हैं, बैलेंस शीट में तो दिखाई देती हैं, लेकिन बैलेंस शीट में जो लेखा पर नोट्स लिखा हुआ होता है, मतलब notes on account to balance sheet, मतलब जो बैलेंस शीट पर जो लिखा हुआ होता है अकाउंट्स के बारे में, वो आकस्मिक देयताएं होती हैं। तो आकस्मिक देयता अचानक से अगर कोई होता है तो वो बैलेंस शीट के लेखा पर नोट्स में दिखाई देती हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन पे जाने से पहले अगर आप पटवारी की तैयारी कर रहे हैं, ग्रुप टू सब ग्रुप फोर की तैयारी कर रहे हैं, तो आप हमारी ये नोट्स ले सकते हैं। टोटल दस बुकलेट आपको मिलेंगी, जिसमें सामान्य प्रबंधन की हैंड रिटर्न है, बहुत शानदार तरीके से बुक तैयार की गई है। नॉर्मली बुक पढ़ने में आपको थोड़ा सा आलस्य आ जाओगे, आप पढ़ने में थोड़ा सा भारी लगेगा, मैंने कि मैंने बहुत सरल शब्दों में इसको तैयार किया है, तो आपको पढ़ के बहुत अच्छा लगेगा। लास्ट में वन लाइनर भी है, ऑब्जेक्टिव भी है। कंप्यूटर दक्षता, कंप्यूटर में पहले हैंड रिटर्न है, फिर लास्ट में ऑब्जेक्टिव दिए हुए हैं करीब पचास बावन सेट। इसके अलावा गणित और तर्क शक्ति, गणित के करीब दो हज़ार प्रैक्टिस प्रश्न दिए गए। तर्क शक्ति के कुछ प्रश्न तक, तर्क शक्ति हम ग्रुप में आपको बहुत अच्छा करवा रहे हैं। इसके अलावा हिंदी जो है, हिंदी के लगभग एक हज़ार प्लस वन लाइनर दिए हैं। हिंदी को हैंड रिटर्न पूरा हिंदी है। मध्य प्रदेश का सामान्य ज्ञान है, लगभग छः हज़ार वन लाइनर है इसमें। इसके अलावा भारत सरकार की योजना, मध्य प्रदेश की योजना, बजट, आर्थिक सर्वेक्षण, इनको कवर किया गया है। व्यापम की परीक्षाओं में पूछे जाने वाले प्रश्न, जिसमें लगभग दो हज़ार प्रश्न है ये। इसके अलावा विज्ञान के तीन हज़ार वन लाइनर किस प्रकार के हैं विज्ञान के, कल मैंने एक वीडियो बनाया था विज्ञान का, इसके पहले भी बहुत सारे बना चुकी हूँ। तो ये सभी हैंड रिटन वन लाइनर तीन हज़ार हैं। ये सामान्य ज्ञान की हो, ये ट्रिक द्वारा अंग्रेजी है, ट्रिक की कैसी बुकलेट है जो मैंने कल आपको पढ़ाया है इंग्लिश, इसी में से ही पढ़ाया है। तो आप जो भी मैं पढ़ा रही हूँ इस कोर्स में, इसी में से ही इन्हीं नोट्स से पढ़ा रही हूँ। इसका चार्ज इक्कीस सौ निन्यानवे है। इसके साथ जो आपको ग्रुप मिलेगा, ग्रुप इज़ मोर इम्पॉर्टेंट. मतलब आप, मैं ये बोलूँगी कि ग्रुप इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ग्रुप में आपको वो चीज़ें मिलने वाली हैं रोज़ रोज़ जो एग्जाम में आना ही है। और आपको ध्यान होगा जब भी आप एकदम से कोई न्यूज़ आपके आ, सामने आ जाती है तो वो चीज़ आपको याद जल्दी हो जाती है कंपैरिजन टू बुक। तो वही ग्रुप में आपको ऐसे ऐसे की पॉइंट वहाँ पे दिए जाएंगे जो आपको तुरंत पिन करेंगे और तुरंत आपको याद होंगे, चाहे वो रीजनिंग हो, चाहे मैथ हो, चाहे कंप्यूटर हो, चाहे हिंदी हो, चाहे G.k हो, चाहे इंग्लिश हो, सभी की तैयारी उस ग्रुप में कराई जाएगी। और ये सब आपको इक्कीस सौ निन्यानवे में मिलेगा। भारत में कहीं भी रहते हो आपके पास ये डिलीवर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वित्तीय प्रबंधन का निर्णय प्रकार्य खालिस्तान निर्णयों में खंडित किया जा सकता है। वित्तीय प्रबंधन का जो निर्णय का काम है, वित्तीय प्रबंधन जब हम करते हैं, वित्तीय व्यवस्था जब होती है तो आ, सबसे पहले पहला कार्य होता है निर्णय लेना। तो वो किन के निर्णयों में किसके साथ खंडित किया जा सकता है? वित्तीय और निवेश, निवेश वित्तीयन और परिसंपत्ति प्रबंधन, केवल वित्तीयन और लाभांश, केवल पूंजी बजट, नकदी प्रबंधन और ऋण प्रबंधन। तो देखो, जब भी वित्तीय प्रबंधन का निर्णय होता है तो हम ये भी देखते हैं कि कितना निवेश हो रहा है, तो हमको इन्वेस्टमेंट का भी ध्यान रखना रहता है। इसके बाद हमें ये भी ध्यान रखना होता है कि कितना हमारा वित्त लगेगा, मतलब हमको फाइनेंस का भी ध्यान रखना पड़ता है। इसके अलावा हमको ये भी ध्यान रखना पड़ता है कि हमारे पास टोटल संपत्ति कितनी है जिस पर हम निवेश कर सकें। तो केवल हमें फाइनेंसिंग या डिविडेंड मतलब लाभ के लिए नहीं करना है, ना हमें पूंजी बजट, नकदी प्रबंधन और ऋण प्रबंधन का है। ये ये जो निवेश है, वित्तीयन है और परिसंपत्ति, मतलब कितना हम इन्वेस्ट कर रहे हैं, कितना हम फाइनेंस करेंगे और कितना हमारे पास प्रबंधन है, ये सभी वित्तीय प्रबंधन जब हम करते हैं, वित्त की व्यवस्था करते हैं, उसके निर्णय वाले कार्य में आ जाता है। अगला क्वेश्चन है, प्रशिक्षण के इन क्षेत्रों में से कौन एक रुपए कौन एक कर्मचारी को उसकी समस्याओं को सफलतापूर्वक निपटाने करने के लिए करता है? प्रशिक्षण के इन संस्थानों में से जो रुपए होते हैं, कौन एक कर्मचारी को उसकी समस्याओं को सफलतापूर्वक निपटाने के लिए तैयार करता है? तो कौन करता है? समस्या समाधान प्रशिक्षण। इनमें से कौन करता है? सफलतापूर्वक उनकी कोई भी परेशानी आती है कर्मचारियों को तो उसको सफलतापूर्वक निपटारा करता है। कौन करता है? समस्या समाधान प्रशिक्षण या प्रॉब्लम सॉल्विंग ट्रेनिंग द्वारा होता है। अगला है, संयुक्त प्रभावन क्षमता खाली स्थान पर योगदान में परिवर्तन के प्रभाव का मापन करती है। तो संयुक्त प्रभावन क्षमता किसके लिए, किसके परिवर्तन के प्रभाव का मापन करती है? ईपीएस। किसके प्रभाव, किसके लिए मापन करती है? तो ये किसके लिए करती है? किसके योगदान में परिवर्तन का मापन करती है? तो किसके लिए करती है ये ईपीएस? ईपीएस के प्रभाव का मापन करती है। ईपीएस मतलब होता है अर्निंग पर शेयर, मतलब आपने कितना अर्न किया और कितना फिर उस पर शेयर किया। तो अर्निंग ईपीएस का मतलब होता है अर्निंग पर शेयर्स होता है और इस किसी कंपनी की वित्तीय स्थिति आकलन करने का यह एक महत्वपूर्ण घटक होता है ईपीएस। तो कि संयुक्त प्रभावन क्षमता योगदान किसके योगदान में परिवर्तन के प्रभाव का मापन करती है? ईपीएस। ईपीएस का मतलब क्या होता है? अर्निंग, इसका फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, आ सकता है अर्निंग पर शेयर। इसका क्या फॉर्म होता है? अर्निंग पर शेयर मतलब आ, किसी भी कोई भी प्रतिभूति को किसी कंपनी की वित्तीय स्थिति का आकलन करने में महत्वपूर्ण घटक माना जाता है। ये शुद्ध लाभ का भाग होता है। अगला क्वेश्चन है, इस नियम के अंतर्गत ट्रायल बैलेंस का मिलान हमेशा होना चाहिए कि ट्रायल बैलेंस का, एक सेकेंड, इस नियम के अंतर्गत ट्रायल बैलेंस का मिलान हमेशा होना चाहिए। किस मिलान के अंतर्गत? कि अंत में सभी लेन देन को ट्रायल बैलेंस में स्थानांतरित कर दिया जाए। प्रत्येक डेबिट का एक तदनुरूप क्रेडिट होता है। परिसंपत्तियां एवं देनदारियां बराबर होती हैं। आय एवं व्यय के क्रेडिट एवं डेबिट बैलेंस होते हैं। तो क्या पूछ रहे हैं कि इस नियम के अंतर्गत जो शेष परीक्षण का मिलान हमेशा होना चाहिए, ये देखना चाहिए कि जो आपका जो every debit has a corresponding credit, मतलब जो भी आपका खर्च हुआ हो वो क्रेडिट के अनुसार ही हो, मतलब आप अपनी आय से ज़्यादा व्यय ना करें। तो ये बोला है कि किस नियम के अंतर्गत शेष परीक्षण का मिलान हमेशा होना चाहिए या ट्रायल बैलेंस का मिलान हमेशा होना चाहिए कि प्रत्येक डेबिट के अनुरूप ही क्रेडिट होता है। अगला क्वेश्चन है, एक बैंक समाधान विवरण को, एक बैंक समाधान विवरण को खाली स्थान की सहायता से तैयार करता है। किसके सहायता से? रोकड़ वही खाता के बैंक कॉलम और बैंक विवरण के द्वारा। Bank column of the cash book and bank statement, मतलब एक बैंक जो होता है वो उसका जो विवरण होता है पूरा समाधान वो किसके द्वारा होता है? कैश बुक के द्वारा और बैंक स्टेटमेंट के द्वारा। मतलब आपका बैंक विवरण का आपको समाधान करना है तो वो किसके माध्यम से होगा? या तो आपने कैश बुक चढ़ाया हो या फिर आपने अपना बैंक स्टेटमेंट चेक किया हो। लोग अपने कार्य में बेहतर प्रदर्शन करते हैं जब उन्हें सहायक प्रतिक्रिया दी जाती है और वे किसके अंतर्गत आते हैं? वो आते हैं संबंधन की आवश्यकता पर। काय पे? संबंधन की आवश्यकता के अंतर्गत आते हैं, तब वे ज़्यादा अधिक प्रदर्शन कर पाते हैं, मतलब अब एक अच्छा रिलेशन बना लेते हैं। नौकरी के वर्गीकरण जैसे सीईओ, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, कार्य कार्यकारी निदेशक के रूप में निम्न में से किसके साथ जुड़े हुए रहते हैं? तो देखो आप ये समझो कि सीईओ होता है वो किसी कंपनी में सबसे उच्च होता है, ऐसे राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति भी उच्च होते हैं, कार्यकारी निदेशक भी उच्च होते हैं। तो ये किस प्रकार के निदेशक के रूप में आते हैं? तो ये टॉप मैनेजर के रूप में आते हैं, मतलब शीर्ष प्रबंधक के रूप में ये आते हैं। अगला क्वेश्चन है, धन वक्तव्यों के उपयोगों और स्रोतों को खाली स्थान के हिस्से के रूप में परीक्षित किया जाएगा। तो इसको किसके रूप में किया जाएगा? अ फंड्स फ्लो एनालिसिस, जो भी निधि का, जो भी पैसों का प्रवाह हो रहा है उसके विश्लेषण के हिस्से के रूप में प्रशिक्षित किया जाएगा या विश्लेषित किया जाएगा। अगला है प्रतिफल की आवश्यक दर, जो कि ऋण निवेश को शेयर धारकों के हितों का संरक्षण करने के लिए बनाई जाती है। क्या बोल रहे हैं कि प्रतिफल की आवश्यक दर, प्रतिफल मतलब जो भी आपको लाभ मिलने वाला है उसमें ऋण निवेश की, ऋण निवेश मतलब जो भी आप ऋण निवेश कर रहे हैं शेयर धारकों, मतलब आप कोई भी कंपनी है और उसमें लोग शेयर कर रहे हैं, शेयर लगा रहे हैं, शेयर खरीद रहे हैं, तो किसके हितों का संरक्षण करने के लिए बनाई जाती है कि जो ऋण की लागत हो, उसके अनुसार जितनी लागत हो उसी के अकॉर्डिंग ही उनकी दर लगाई जाए। तो क्या बोल रहे हैं, प्रतिफल की आवश्यक दर जो कि ऋण निवेश को शेयर धारकों के हितों का संरक्षण करने के लिए बनाई जानी चाहिए, तो वो लागत किसके अनुसार बनानी चाहिए, प्रतिफल की आवश्यक दर किसके अनुसार बनाना चाहिए, जितना भी आप ऋण ले रहे हो उसके अकॉर्डिंग ही लाभ का राशि बनाना चाहिए। प्रतिफल की दर जितना ऋण ले रहे हो उसी के अकॉर्डिंग ही, उसी के अनुसार ही बनाना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, खालिस्तान प्रबंधकों की परिष्कृत प्रणालियों को विकसित करने में मदद करता है जिससे सूचना पर बेहतर नियंत्रण मिलेगा। तो कौन करता है? तो कंप्यूटर आधारित सुरक्षा सूचना प्रणाली कौन करता है? कंप्यूटर आधारित जो सूचना प्रणाली है वो करती है प्रबंधकों की परिष्कृत प्रणालियों को विकसित करने में मदद करती है। जो प्रबंधक होते हैं उनकी परिष्कृत प्रणाली को विकसित करने में कौन मदद करती है जिससे सूचना पर बेहतर प्रबंधन मिलेगा? तो कंप्यूटर आधारित सूचना प्रणाली करती है। फ्रेंड, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे व्हाट्सएप, टेलीग्राम, फेसबुक, ट्विटर का लिंक मिलेगा, जुड़ जरूर जाइएगा ताकि आपको महत्वपूर्ण अपडेट मिलता रहे। साथ में आपका नंबर मुझे व्हाट्सएप पर सेव करा दीजिएगा, अपना नाम लिखकर और अपना नंबर लिख के सेव करने को बोलिएगा ताकि आपको मेरे स्टेटस के थ्रू महत्वपूर्ण जानकारी मिलती रहे। पूंजीगत व्यय किस में दिखाई देता है? पूंजीगत व्यय किसमें दिखाई देता है? बैलेंस शीट में, मतलब तुलन पत्र में। जो भी व्यय हुआ होगा वो काय में दिखाई देगा? पूंजीगत तुलन पत्र में या बैलेंस शीट में दिखाई देगा। नियंत्रण विस्तृति को निर्धारित करने का सूत्र किसने प्रस्तुत किया? तो नियंत्रण विस्तृति को निर्धारित करने का सूत्र प्रस्तुत किया है बी ए ग्रेक्यूनास ने। किसने किया है? बी ए ग्रेक्यूनास ने किया है। नियंत्रण विस्तृति को निर्धारित करने का सूत्र किसने किया? वी ए ग्रेक्यूनास ने किया है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? कौन सा कथन सही नहीं है इनमें से? देखो, मुद्रा स्फीति की वजह से समय के साथ मुद्रा का मूल्य कम होता है, ये तो बिल्कुल सही है। दूसरा है, मुद्रा मूल्य में कमी के कारण व्यक्ति भविष्य की तुलना में वर्तमान में उपभोग करना पसंद करता है, ये भी बिल्कुल सही है। चौथा है, पैसे का मूल्य अलग-अलग समय बिंदुओं पर अलग-अलग होता है, ये भी सही है कि कभी पैसों का मूल्य बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, कभी उसकी जो वैल्यू होती है वो कम हो जाती है। मुद्रा का कालांतरण मान नहीं होता, ये गलत है। Money does not have time value, ऐसा नहीं है, मनी की टाइम वैल्यू होती है, तो ये वाला जो आंसर है वो गलत हो जाएगा। तो आपका तीन आंसर ही सही हो जाएगा। तीसरा, निम्नलिखित में से कौन सा निधि का स्रोत है? निधि का स्रोत क्या है? इमारत की बिक्री। इमारत की बिक्री, अगर आपके पास कोई बिल्डिंग और आप उसको सेल करते हो तो उससे बिक्री है, तो ये आपका निधि का स्रोत है। केवल शेयर जारी करना, अगर आप शेयर जारी करते हैं इशू ऑफ शेयर्स, तो ये भी आपकी निधि का स्रोत है। केवल लिया हुआ सावधि ऋण, आपने कोई सावधि ऋण लिया गया है तो उसके उससे भी आपने कहीं लगाया होगा तो वो भी आपको एक निधि का स्रोत ही है। तो ये सभी आंसर आपके राइट हो जाएंगे।
अगला क्वेश्चन है, एक अनूठा प्रतीक जो कि एक ब्रांड का एक हिस्सा होता है, क्या बोलते हैं? तो एक ब्रांड का एक हिस्सा होता है और एक प्रतीक होता है, उसको बोलते हैं लोगो। लोगो एक ब्रांड का हिस्सा होता है, एक अनूठा उसका प्रतीक होता है। किसी भी ब्रांड को हम उसके लोगो द्वारा ही जान पाते हैं। अगला है, खालिस्तान संख्यात्मक पदों में दी गई भविष्य अवधि के अपेक्षित परिणाम को संदर्भित करता है। कौन? संख्यात्मक पदों में दी गई, संख्यात्मक पदों में दी गई भविष्य अवधि के अपेक्षित परिणामों को संदर्भित करता है। तो कौन करता है? बजट। बजट जो होता है आने वाले समय में हर चीज़, जैसे अभी फरवरी में आने वाला है, तो भविष्य में किस किस अकॉर्डिंग खर्च किया जाना चाहिए, क्या राशि होने वाली है, किस विभाग में कितना खर्च किया जाना चाहिए, मतलब भविष्य के अवधि के परिणामों को बताता है। कौन बताता है? बजट बताता है। अगला क्वेश्चन है, जब कोई क्रेता लाभांश रहित दिनांक पर किसी विक्रेता से शेयर खरीदता है तो उसे कौन सा लाभांश कौन लाभांश प्राप्त करेगा? तो इसे क्रेता और दलाल दोनों ही प्राप्त करेंगे, मतलब जो खरीदने वाला है और जो बिकवा रहा हो, ब्रोकर हो, दोनों ही इसमें लाभांश प्राप्त करेंगे किसी विक्रेता से शेयर खरीदते समय। अगला है, इनमें से व्यक्तिगत मूल्यांकन गतिविधियों में से किसमें मूल्यांकनकर्ता को कर्मचारी के व्यवहार के प्रबल एवं कमजोर पहलुओं को वर्णन करने के लिए कहा जाता है? तो निबंध मूल्यांकन, ऐसे एवोल्यूशन जो होता है उसमें कर्मचारी के व्यवहार के प्रबल एवं कमजोर पहलुओं को वर्णन करने के लिए कहा जाता है। इसकी इसकी जो पीडीएफ है आपको पटवारी के पेड ग्रुप में मिल जाएगी विद आंसर्स। ब्लैंक प्रबंधन शैली उत्पादन के प्रति निम्न सरोकार और लोगों के प्रति निम्न सरोकार के द्वारा अभिलक्षित होती है। तो कौन सी होती है? इसमें होती अहस्तक्षेप। अहस्तक्षेपी जो प्रबंधन शैली होती है तो वो लोगों के प्रति एक निम्न सरोकार के द्वारा अभिलक्षित होती है। कौन सी? अहस्तक्षेपी, किसी के काम में हस्तक्षेप ना करना। खालिस्तान व्यक्ति फैसले और निर्णय लेने में वस्तुनिष्ठ, विश्लेषणात्मक और अव्यक्तिक हो सकते हैं। किस प्रकार के जो व्यक्ति होते हैं वो निर्णय लेने में वस्तुनिष्ठ होते हैं, वैकल्पिक तरीके से सोचते हैं, मतलब ये नहीं तो ऐसा हो सकता है, ऐसा नहीं तो ऐसा हो सकता है। विश्लेषणात्मक व्यक्ति होते हैं, अव्यक्तिक किस प्रकार के व्यक्ति होते हैं? तो जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा सोचता है, चिंतनशील होता है, वही हर चीज़, हर हर चीज़ के चार ऑप्शन निकाल के रखता है, हर इसके अच्छे बुरे फ़ायदे नुकसान सबके बारे में सोच के ही कोई निर्णय लेता है। ऐसे व्यक्ति कौन से होते हैं? ऐसे व्यक्ति चिंतनशील होते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन धन का स्रोत है? इमारत, ये हमने कर लिया, इमारत की बिक्री, शेयर जारी करना लिया गया, ये सभी जो हैं वो चिंतन के, सॉरी, धन के स्रोत हैं। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा। आज शाम का वीडियो मध्य प्रदेश के जो हमारे दस हज़ार वस्तुनिष्ठ का कलेक्शन चल रहा है वो हम आज शाम को करेंगे। और वीडियो नहीं देखी इंग्लिश की ज़रूर देखिएगा, मैंने बहुत अच्छे से नरेशन और वॉइस को समझाया है साथ में, और मैंने एक अल्फ़ाबेट को भी समझाया है, तो वो सभी आपको इसके वीडियोस में मिल जाएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Okay friends, thank you.